Hi hello guys, welcome back to my channel Tanvi kitchen channel में आप सभी का मोस्ट welcome है। तो आज फिर एक न्यू video आपके सामने लेके आई हूँ। video अच्छा लगे तो प्लीज़ video को लाइक करना मत भूलिएगा और हाँ, मेरे चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब ताकि मैं जब भी कोई न्यू video लेके आऊँ सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको ही मिले। और यदि आपको कोई कंफ्यूजन हो तो कमेंट करके पूछ लीजिएगा, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर देती हूँ। तो देखिए मेरा video.
बारिश का मौसम शुरू होता है और मच्छर मक्खी हो जाते हैं बहुत ही ज़्यादा। और मच्छर मक्खी कैसे होते हैं, जैसे बारिश का मौसम होता है तो कई जगह भर जाता है पानी, तो उससे क्या होता है मच्छर बहुत ही ज़्यादा पैदा हो जाते हैं, तो बहुत ही ज़्यादा काटते हैं, मलेरिया डेंगू कई होने का खतरा रहता है। और साथ ही साथ मैं मक्खियों को भगाने का भी नुस्खा share करूँगी, तो बने रहेगा video में जब भी आपको समझ में आएगा। तो ये देख सकते हो गाइस, ये लिया है मैंने तेज़ पत्ते। तो तेज़ पत्ते कौन से हैं, जैसे हम खड़े मसाले यूज़ करते हैं गर्म वाले, तो उसी में एक तेज़ पत्ता भी होता है। तो तेज़ पत्ता यूज ले रहे हैं। तेज़ पत्ता से आप सोच रहे होंगे कोई मच्छर भगते हैं कि, तो जी हाँ, इनमें एक ऐसी स्मेल निकलती है जिससे मच्छर बिल्कुल भी नहीं रुकते हैं। तो ये ऑयल मैं आपको दिखा रही हूँ, ऑयल कौन सा है, ये है नीम का ऑयल। तो ये मैंने घर पे ही बनाया है, आप चाहो तो जैसे मार्केट में मिलता है वो भी यूज ले सकते हो। तो इसमें मैंने करीबन एक चम्मच के लगभग ऑयल डाल दिया है। तो इसमें कड़वाहट होती है नीम के ऑयल में, तो उससे जैसे हम तेज़ पत्ते डाले हैं और नीम का ऑयल डाला है तो उसका अलग ही अट्रैक्ट होता है। और फिर हम डाल देंगे ये कपूर। तो कपूर से भी अलग सी स्मेल निकलने लगती है। जैसे कपूर मैंने कौन सा लिया है, जैसे हम पूजा करने में यूज़ लेते हैं वो वाला ये कपूर हमने लिया है। तो मैं करीबन दो कपूर ले रही हूँ और इन्हों को तोड़ के अच्छे से फोड़ के और फिर इसमें अच्छे से मिला देंगे। इससे क्या होगा, इसकी सहायता से इसमें अच्छे से जैसे, जैसे हम आग लगाएंगे तो वो भी लग जाएगी और तिल्ली से, और इससे अलग सी धुआं निकलेगी, स्मेल निकलेगी, तो उससे मच्छर बिल्कुल भी नहीं टिक पाएंगे। जैसे आपके कमरे में बहुत ही ज़्यादा मच्छर हो गए, जहाँ कहीं जगह आपके मच्छर हो गए हैं, वहाँ आप जैसा मिट्टी का बर्तन भी ले सकते हो, या आपके पास कोई, मेरे पास जैसे कटोरी है ख़राब वाली है तो उसको ही ले रही हूँ, ऐसा कोई एक बर्तन चूज कर लीजिए, उसमें ही आप ये की, किया कीजिए। तो इसको मैं जला दूंगी। ये कपूर से आसानी से तेज पत्ते, धुआं और जैसे ऑयल है इसकी अलग ही धुआं निकलेगी, तो वो मच्छरों को बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं होगी और मच्छर तुरंत आपके घर से निकल जाएंगे, बिल्कुल भी नहीं रहेंगे। तो देखिएगा इस तरह से जलते रहने देना, धीरे धीरे जलता रहेगा और फिर इसको बाद में बुझा देना है, फिर इसकी धुआं निकलती रहेगी तो अलग ही स्मेल आएगी। तो मैंने पहला नुस्खा share कर दिया है। अब ये है दूसरे वाला। तो दूसरे वाला कौन सा है, ये देख सकते हो गाइस, ये भी कपूर है, पर ये कपूर कौन से हैं, जैसे हम कपड़ों में यहाँ रखते हैं तो वो वाले कपूर है, ये दूसरा कपूर है। तो इसको क्या करेंगे, एक ही गोली लिए है और इसको मैं एक लूँगी, कप लूँगी जो चाय कॉफ़ी पीते हैं वो वाला डिस्पोजल वाला, और इसमें डाल के और फिर हम इसको कूट लेंगे। क्योंकि आपको जैसे बर्तन वाला जो आप यूज़ करते हो किचन में वो बिल्कुल भी नहीं लेना है, क्योंकि ये कपूर ऐसा होता है कि इसकी स्मेल जल्दी से जाती नहीं है। आप बर्तन को कितना ही साफ़ कर लो जब भी नहीं जाती है, तो आप डिस्पोजल वाला ही लीजिएगा। और उसमें अच्छे से इसको जैसे कूट लेंगे। और ये देखिएगा इसमें मैंने बेलन लिया है, ये भी बिल्कुल ख़राब सा पड़ा हुआ है मेरे पास, उससे ही मैं इसको कूट रही हूँ। तो ये इस्तेमाल करना है जो आपके घर में यूज़ नहीं आते हो, किचन में यूज़ नहीं आते हो। तो इसका अच्छे से मैंने चूरा बना लिया, बिल्कुल बारीक फाइन सा। और फिर मैंने ले ली है छोटी सी बोतल और फिर इसमें मैं डालूँगी पानी। जो सादा पानी आता है बिल्कुल वो पानी करीबन एक गिलास के लगभग इसमें भर लेंगे, अच्छे से डाल देंगे। तो गाइस ये क्या काम करेगा, जैसे मच्छर हो, मक्खी हो या आपके घर में जैसे छिपकली कहीं जगह छुपी रहती है तो उसका भी डर लगा रहता है, क्योंकि किचन में होती है तो वो छोटी छोटी बारीक बारीक जो होती है छिपकलियाँ वो भी हमारे किचन में आ जाती है और किसी सामान में पड़ने का हमें डर लगता है। फिर हम क्या करेंगे, इसमें पानी डाल दिया है, फिर ये वाइट विनीगर है हमारे पास वो डाल देंगे, करीबन मैं डाल दूँगी एक ढक्कन के लगभग डालूँगी इसमें। तो वाइट विनीगर इसमें अलग ही स्मेल देती है, तो वाइट विनेगर डालिएगा गाइस इसमें। यदि वाइट विनेगर आपके पास ना हो तो आप नींबू भी डाल सकते हो, इसमें वाइट विनेगर यूज़ करिए। यदि वाइट विनेगर आपके पास हो तो वाइट विनेगर ही डालिएगा। तो मैंने एक ढक्कन इसमें डाल दिया है। अब हम इसमें क्या डालने वाले हैं, इसमें डालेंगे कपूर, जो हमने कूट के रखा है उसको अच्छे से बारीक सा कूट लिया है, तो इसमें हम डालेंगे अब कपूर। तो ये कपूर से आप क्या कर सकते हो, जो मैंने सभी सामान डाल रही हूँ ये जिससे आप इससे पोंछा भी लगा सकते हो, आपके पूरे घर में पोंछा भी लगा सकते हो, उससे आपके घर में मच्छर मक्खी बिल्कुल भी नहीं आएंगे। इस तरह का पानी बना के और आप पोंछा लगा उस पानी में इसको मिला लीजिए, उससे भी आपके घर में बिल्कुल भी मच्छर मक्खी नहीं आएंगे। इससे भी पोंछा भी लगा सकते हो। और स्प्रे करिए, सभी पूरे घर में स्प्रे कर दीजिए, मच्छर मक्खी बिल्कुल भी नहीं टिकेंगे। और छिपकली होगी उनको भी इसकी स्मेल बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं होगी और वो भी निकल जाएगी घर से बाहर। तो गाइस देखिए मैंने इसमें डाल दिया है कपूर जो हमने कूट लिया था, और फिर अब इसमें मैं डाल रही हूँ डिटॉल। तो डिटॉल आप सभी को पता है कि साफ़ सफाई के काम में आता है, चोट लग जाती है उसमें भी काम में आता है, तो गंदगी को दूर करने के लिए बहुत ही अच्छी एक चीज़ है। तो ये डिटॉल इसमें करीबन मैं एक ढक्कन के लगभग इसमें डाल दूँगी। तो हमें इसमें डिटॉल डाल देनी है। डिटॉल डाल के और फिर हमें इस पर ढक्कन लगा के अच्छे से सेक कर देना है। सेक करने से क्या होगा कि जो भी सामान इसमें हमने डाला है अच्छे से घुल मिल जाएंगे, एक तरह से बिल्कुल लिक्विडी फॉर्म में हो जाएंगे। और जैसे ये कपूर डाला हुआ जल्दी से घुलता मिलता नहीं है, तो इसको अच्छे से सेक करिएगा गाइस, थोड़ी देर बाद में ये अच्छे से इसमें ही घुल जाएगा। और इससे चाहे आप जैसे हम स्प्रे तो तैयार होकर रेडी होएगा, आप चाहो तो इसमें जैसे पोंछा लगा रहे तो इसमें से एक ढक्कन या दो ढक्कन लेके और आप पानी में डाल दिए, पोंछे के जो लगा रहे हो उसी पानी में डाल के और फिर पोंछा लगाइए, आपके घर में बिल्कुल भी मक्खियाँ नहीं रहेगी। जैसे प्रस में मक्खियाँ बैठी रहती है तो ऐसे नहीं रहेगी। और ऊपर आपको मक्खियाँ मच्छर परेशान कर रहे हो तो स्प्रे के तरीके से स्प्रे करके और फिर बाद में आप काम लीजिए। तो मैं इस पर लगा दूंगी जो स्प्रे करने का वो है, और फिर मैं पूरे घर में स्प्रे करूँगी। तो जिधर पर्दे के पीछे हो, कोने कोने में हो, किचन में हो, सभी जगह इस तरह से स्प्रे कर देना है। तो इसी तरह का DIY मैंने एक और share किया हुआ है, तो आप आपने नहीं देखा हो तो वो भी जा जाके देख सकते हो।
और चूहे, जैसे घर में चूहे भी बहुत ज़्यादा हो जाते हैं घर में, तो वो भी मैंने अभी share किया है। यदि आपने नहीं देखा हो तो उसका भी मैं लिंक किसी video के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, जाके देख लीजिएगा। तो आपको हमारा video कैसा लगा गाइस कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। थोड़ा भी अच्छा लगे, ज़रा भी अच्छा लगे तो प्लीज़ video को लाइक करना मत भूलिएगा। और हाँ, यदि आपको कोई कन्फ्यूजन हो तो कमेंट करके ज़रूर पूछ लीजिएगा, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर देती हूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में, नेक्स्ट रेमेडी में। Okay, bye friend and take.